बॉलिवुड में बीते जमाने के कुछ ऐसे एक्टर्स हैं जो आज भी इंडस्ट्री में अपने अभी नैसे लोगों को खुब एंटर्टेन करते हैं। हाल इमें कई बॉलिवुड मुवी में अपने इंडस्ट्री के कई दिगज कलाकारों की एंट्री होते देखा गया है। पर क्या आपको पता है कि ये एक्टर्स इस वक्त पर मुवी कितना कर रही हैं चार्ज। इफ नॉट वरी नॉट बिकज वी हैव कॉट यू कावर्ड। लिस्ट में पहला नंबर है अमिताब बच्चन का। बॉलिवुड में बिकबी की नाम से पहचाने जाने वाले अक्टर अमिताब बच्चन आज भी फिल्मों में अपनी जबरदस्ट एक्टिंग से लोगों को अपना दीवाना मना देती हैं। रिपोर्टिटली एक्टर फिल्म के लिए करीब साथ से दस करोड रुपय करती हैं चार्ज। नेक्स्ट वी हैब धर्मेंद्र। करंच और की मुवी रौकी और रानी की प्रेम कहानी के रिलीज के बाद से धर्मेंद्र का नाम लगातार सुर्खियों में बना हुआ है। मुवी में लोग धर्मेंद्र की बापसी से खुश हैं। रिपोर्टिटली अक्टर ने मुवी के लिए करीब 1.5 करोड तक का हेवी अमाउंट किया है चार्ज। जया बच्चन जया बच्चन ने एक लंबे समय के बाद एक एहम रोल के साथ रौकी और रानी की प्रेम कहानी में एंच्री की है। और उनकी कैरेक्टर को भी मुवी में खुब पसंद किया जा रहा है। रिपोर्टिटली अक्टरस ने फिल्म के लिए करीब 1 करोड रुपे किये थे चार्ज। शबाना आजमी एक्टरस का नाम बॉलिवुड की बहतरीन अक्टरस में शमार है। एक्टरस ने रौके और आणी की प्रेम कहानी में अपनी जबदर्ज एक्टिंग से लोगों को चौका दिया है। Next we have Nina Gupta Actress को कई भेतरीन फिल्म और वेब सीरीज में देखा गया है Reportedly actress अपनी हर फिल्म के लिए करीब 1.5 करोड से लेकर 2 करोड तक करती है चार्ज नीतु कपूर Ranbir कपूर की मौम नीतु कपूर भी फिल्मों में बापसी कर चुकी है और Actress मौवी जुग जुग जियो में नजर आई थी Reportedly actress ने मौवी में अपने रोल के लिए करीब 4 करोड रुपे लिये थे Next we have Anupam Khed Actor का चाम अभी तक Bollywood में बरकरार है Reportedly actor पर मौवी करीब 3 से 5 करोड तक करती है चार्ज आप Bollywood के किस सीनियर एक्टर की वापसी से सबसे अधा खुश है हमें कॉमेंट्स का सरूर बताएं For more such content do like, subscribe and comments to bollywoodlife.com